Hello friends, welcome to Gargi classes. Rajasthan art and culture में अपन बात कर रहे थे आर्काइव्स की। एक वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, अगर आपने नहीं देखा है तो पहले वो देख लो। उसमें अपन ने पहले ऑलरेडी जयपुर और कोटा प्रिंसली स्टेट्स के जो आर्काइव्स हैं, जो रिकॉर्ड्स हैं, उनसे रिलेटेड बात अपन कर चुके हैं। क्या इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी यूज़ हुआ करती थी, किस टर्म का पर्टिकुलर का क्या मतलब हुआ करता था, क्या उनमें डिटेल्स रखी जाती थी, क्या उनकी सिग्निफिकेंस है। ठीक है, तो उसी सीक्वेंस में आज अपन पिक करेंगे जोधपुर और उदयपुर के जो आर्काइव्स हैं उनसे रिलेटेड जो भी टर्मिनोलॉजीज यूज़ हुआ करती थी उनसे थोड़ा रूबरू होंगे, कुछ जानकारियाँ लेंगे और एग्ज़ाम में क्वेश्चन जो आते हैं उनको सॉल्व करने की अप्रोच बनाने की कोशिश करेंगे इन चीज़ों को समझ के। ठीक है, तो चलिए, अभी तक आपने Gargi Classes को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन जरूर प्रेस कर लो, जिससे कि नए वीडियो का नोटिफिकेशन जरूर मिल जाए आपको। और जो कुछ भी हमारे यहाँ पे आपको कोर्सेज अवेलेबल होते हैं, पर्टिकुलरली अगर राजस्थान में या RAS को अगर मैं रेफरेंस रखूँ तो आप देख सकते हो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक्स शेयर किए हुए हैं इंपॉर्टेंट प्लेलिस्ट्स के। बाकी प्लेलिस्ट सेगमेंट में जाकर के आप पूरा डिटेल देख सकते हो और क्या-क्या कोर्सेज और क्या-क्या क्लासेस और कौन-कौन से कंटेंट अवेलेबल हैं Gargi Classes चैनल पे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का डिस्कशन। सबसे पहले अपन देखेंगे जोधपुर के आर्काइव्स और उनमें पहला है खरीता बस्ता। खरीता वर्ड अपन ऑलरेडी दो बार पहले देख चुके हैं, जयपुर वाले कॉन्टेक्स्ट में आ गया था। तो खरीता का मतलब क्या था, लेटर्स ऐसे थे जो किंग्स के बीच में कोई कम्युनिकेशन होता था। तो खरीता बस्ता एक तरीके से ऐसा रिकॉर्ड कीपिंग पूरा सिस्टम होता है या पूरे एकदम एक कलेक्शन ऑफ द रिकॉर्ड्स होता है जिसमें original copies of the letters वो रखी जाती थी, जिसमें राजा को, किंग को अगर किसी इंडिविजुअल के द्वारा या फिर किसी दूसरे किंग के द्वारा अगर लेटर उनको कोई मिलता था। ठीक है, I am repeating this thing कि keeping of original copies of letters from individuals and kings, किसको, to the king of Jodhpur. अपन जोधपुर की बात करें तो जोधपुर के किंग्स को जो मिलते थे वो जो रिकॉर्ड थे, वो लेटर्स थे, उनकी ओरिजिनल कॉपीज को रखा जाता था। ठीक है, उनको बोलते थे खरीता बस्ता। नेक्स्ट है हकीकत बही। हकीकत बही प्रीवियस में अपन ने देखा था, उसमें क्या था कि जो भी एक्टिविटीज़ हो रही हैं, तो यहाँ पर क्या है, थोड़ा सा हटके है, थोड़ा हल्का सा record of the works, festivals, travels, income sources of the ruler. कोई भी किंग है तो उसकी इनकम सोर्सेज क्या है, कौन-कौन से खेत से, कौन-कौन सी जागीर से कितना टैक्स आ रहा है, सेल्स टैक्स है या फिर वहाँ पर इरिगेशन फैसिलिटी आप अवेल करा रहे हो तो उसके ऊपर कितना टैक्स ले रहे हो, या फिर कोई आपके रीजन में कोई माइनिंग एक्टिविटी हो रही है तो माइंस की जो परफॉर्मेंस हो रही है उसके अकॉर्डिंग आप क्या टैक्स ले रहे हो, या फिर राजा कोई ट्रैवल कर रहा है कहीं पे आना जाना, या फिर एक तरीके से होता ना कि आवागमन जिसको बोलते हैं, ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम, उसकी डिटेलिंग, फेस्टिवल्स कैसे परफॉर्म हो रहे हैं, क्या-क्या एक्टिविटीज़ परफॉर्म की जा रही हैं, उन सब का रिकॉर्ड रखा जाता है, हक-, रखा जाता था हकीकत बही में। ठीक है, नेक्स्ट ओहैया बही, ठीक है, ओहैया बही ये होती क्या थी, जोधपुर रीजन में जब किंग कोई भी ऑर्डर या डायरेक्शन डिक्लेयर करता है तो उनको इस बही में रिकॉर्ड किया जाता था। ठीक है, जोधपुर किंग अगर कोई भी इन, कोई भी ऑर्डर या फिर कोई भी डायरेक्शन डिक्लेयर करता है कि भाई ऐसा होना चाहिए अब राज्य में, स्टेट में, दिस शुड बी हैपेंड, तो वो चीज़ जो होती थी उसके बारे में रिकॉर्ड किया जाता था ओहैया बही में। और इस ये जो पूरी एक्टिविटीज़ किंग के द्वारा होती थी जोधपुर मारवाड़ वाले रीजन में, वो इन्फॉर्मेशन अपन यहाँ से गेन कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट जो है वो है पट्टा बही। पट्टा बही जो टर्म है वो एक डॉक्यूमेंट के लिए यूज़ होती थी, और वो डॉक्यूमेंट क्या था जिसमें आज अगर अपन उसको एक्सेस करें तो जो रूलर हुआ करते थे मारवाड़ के, उनका कैसा बिहेवियर हुआ करता था towards the society, that means वो कितने काइंड थे, उनकी काइंडनेस का पता पड़ता है। साथ में उनका डिफरेंट रिलीजन्स को लेकर के क्या एटीट्यूड था, क्या वो सेक्युलर थे। तो जोधपुर के जो किंग थे, रूलर्स हुए, वो सेक्युलर थे, मतलब secular attitude towards the different religions it can be seen through this document, that is Pattabahi. और फिलेंथ्रोपी, दैट मीन्स कि जो किंग हुआ करते थे, जो रूलर हुआ करते थे, वो समाज कल्याण के लिए कितना दान पुण्य किया करते थे, वो डिटेल अपने को पता पड़ती है पट्टा बही के थ्रू। नेक्स्ट वो है फुटकर बही। ये जो भी जोधपुर मारवाड़ वाले रीजन में कुछ भी इंपॉर्टेंट हैपनिंग्स हुआ करती थी, कुछ स्पेशल एक्टिविटीज़ हुआ करती थी, उन स्पेशल एक्टिविटीज़ का रिकॉर्ड रखा जाता था फुटकर बही में। दैट मीन्स डिफरेंट हैपनिंग्स के बारे में हमें नॉलेज मिलता है अगर फुटकर बही वाले आर्काइव्स को अपन स्टडी करते हैं। आज जोधपुर वाले रीजन की बात चल रही है। फिर है ब्या बही। ब्या, ब्या स्टैंड्स फॉर मैरिज, ठीक है, ब्या बही मतलब marriage ledger, that means royal families के मैट्रिमोनियल रिलेशनशिप कहाँ कहाँ पर और किस तरीके से थे, उनकी डिटेलिंग इन इस तरीके के आर्काइव से अपन रिट्रीव कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल इनके मुगल्स के साथ में क्या रिलेशन थे। मोटा राजा उदय सिंह की बेटी की शादी मानमती था आई गेस, जहाँ तक नाम याद आ रहा मुझे, फिर जोधाबाई बोला गया था उनको, वैसे जोधाबाई जयपुर वाली को बोला गया पर जोधाबाई इनको बोला गया था, जिसकी शादी फिर जहांगीर से कर दी गई थी, तो वो डिटेल, ठीक है। फिर जहांगीर और इस जो मानमती का बेटा था उसका नाम था खुर्रम, जो कि बाद में शाहजहां बनता है, उनसे कैसे रिलेशन रहे थे। कहने का मतलब मैट्रिमोनियल रिलेशनशिप के बारे में पता पड़ता है। फिर आगे देखेंगे, आगे मतलब और हिस्ट्री जब देखते हैं तो फर्रुख सियर से भी जहाँ तक मुझे याद आ रहा है अजीत सिंह की बेटी का भी रिलेशन होता है वहाँ पे। तो कहने का मतलब मैट्रिमोनियल रिलेशन बहुत लंबे चले थे मारवाड़ रीजन के, और उधर बात करें मुगल्स की, ठीक है। नेक्स्ट है अर्जी बही। अर्जी दैट मीन्स, अर्जी को आप देखोगे तो अर्जी का मतलब होता है क्या, पिटीशन, रिक्वेस्ट, ठीक है। तो अर्जी बही में जो राजा के सामने जितने भी पिटिशंस आती थी, जितनी भी रिक्वेस्ट आती थी, उनका रिकॉर्ड अपने को मिलता है पिटीशन लेजर के अंडर। इस तरीके से जोधपुर का अपना पार्ट कंप्लीट होता है। तो इम्पोर्टेंट चीज़ें जो थी वो कवर करी, इनमें से कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है और कई बार ना भी पूछे फिर भी अपने को थोड़ा बहुत आइडिया रहे तो एक कहते हैं ना कि अप्रोच करने की वो एक कंडीशन में आ जाते हैं। गेसिंग जो होती है ना, आप अंदाजे से कई बार आंसर सही करते हो ऑब्जेक्टिव टाइप एग्जाम्स में, वहाँ हेल्प मिलती है। फिर देखते हैं Archives Of Udaipur. इसमें सबसे पहले है निशान। निशान जो वर्ड है वो यूज़ किया जाता था जब रॉयल फैमिलीज से, चाहे वो किंग हो चाहे रॉयल फैमिली कोई मेंबर हो, वो अगर मनसबदार्स को कोई भी लेटर या फिर कोई भी इंफॉर्मेशन सेंड करना चाहता था थ्रू समवन, कोई सेलेक्टेड उनके जो मैसेंजर हुआ करते थे उनके थ्रू जब रॉयल फैमिलीज़ के यहाँ से मनसबदारों को लेटर या इन्फॉर्मेशन भेज दी जाती थी कि भाई आपको ऐसा काम करना है, या फिर आप हमें यहाँ पर आकर के ये डिटेल दो कि अब की बार कितना कलेक्शन हुआ, या फिर कोई भी इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन इनको अगर भेजनी होती थी तो उसको बोल दिया जाता था निशान। और निशान से आप आइडेंटिफाई कर सकते हो, निशान मीन्स साइन, और साइन किस चीज़ का, कि ये लेटर कहाँ से आया है, रॉयल फैमिली से। ये चीज़ हुआ करती थी निशान में। नेक्स्ट है मंसूर। ये जो वर्ड है ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है। ये कोई भी डिक्री या कोई भी ऑर्डर या कोई भी डिक्लेरेशन प्रिंस के द्वारा किया जाता था, शहजादा करता था in the absence of king. अगर किंग एब्सेंट होता तो उस परिस्थिति में, उस कंडीशन में जो प्रिंस होता था वो अपने तरफ से किंग से एक तरीके से किंग के एब्सेंस में खुद को एंट्रस्टेड फील करते थे कि हाँ हमारे हाथ में अब आ गई है पावर, जब तक पिताश्री या फिर किंग नहीं आते हैं तो उस कंडीशन में वो ऑर्डर या कोई भी डिक्लेरेशन डिक्लेयर करते थे तो उनको मंसूर बोला जाता था। और मुगल हिस्ट्री में एक इंपॉर्टेंट इंसिडेंट हुआ था, एक डिस्टिंक्ट इंसिडेंट हुआ था, that was कि शाहजहां वॉज प्रेजेंट, तो उसके होने के बावजूद औरंगजेब जो शाहजहां का बेटा था उसने एक ऑर्डर डिक्लेयर कर दिया था जो अपने आप में अनप्रेसिडेंटेड था, जो पहले कभी हुआ नहीं था। This was, this happened only once, ठीक है, कि मंसूर बोला तो किसको गया, जब किंग अगर प्रेजेंट नहीं है तो उस केस में कोई डिक्री या कोई भी डिक्लेरेशन की जा रही है प्रिंस के द्वारा। बट हुआ क्या है मुगल हिस्ट्री में, एक बार जब शाहजहां प्रेजेंट था पर उसके बेटे औरंगज़ेब ने अपनी तरफ से ऑर्डर्स डिक्लेयर कर दिए और इसको फिर नाम दे दिया था उसने मंसूर। तो ये इंसिडेंट अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है मंसूर से रिलेटेड, तो मंसूर अपने आप में इंपॉर्टेंट भी हो जाता है। देन अर्जदास्त, जिसको अरदास्त बोलते हैं ना अपन, आजकल सुना होगा आपने अरदास्त, रिक्वेस्ट, ठीक है, अर्जदास्त। तो ये तो एक रिक्वेस्ट लेटर हुआ करते थे। इन रिक्वेस्ट लेटर्स में होता क्या था, था कि ऑफिशियल्स जो थे, टॉप मोस्ट ऑफिशियल्स, वो अपने सबॉर्डिनेट्स को इन लेटर्स के थ्रू, रिक्वेस्ट लेटर्स के थ्रू डायरेक्ट किया करते थे कि भाई अब आपने, आपको ऐसा करना चाहिए। तो एक तरीके से ये डायरेक्शन जो थी वो रिक्वेस्ट के फॉर्म में टॉप टू बॉटम फ्लो हुआ करती थी ऑफिशियल्स के बीच में, पहली चीज़। दूसरा, इन अर्जदास्त के थ्रू ये जो डॉक्यूमेंट था इसके थ्रू रिलीफ भी मिलती थी पीजेंट्स को। जब कोई ज़मींदार अपनी ज़मीन पे पीजेंट्स को खेती करने के लिए हैंडओवर किया करता था ज़मीन को, तो उससे टैक्स ज़रूर लेता था, लैंड टैक्स। अब होता क्या था, कई बार ज़मींदार से ये जो पीजेंट्स थे, जो काश्तकार थे, उनके पास में इतना कमाई नहीं हो पाती थी, या मान लो मौसम ख़राब हो गया, मानसून अच्छा नहीं आया। मानसून का कॉन्सेप्ट चलो इतना एलेबोरेटेड नहीं था उस टाइम पे, बट था तो वर्षा पे डिपेंडेंट ही सारा का सारा, रेनफॉल पे डिपेंडेंट ही था सिस्टम। जब आज ही डिपेंडेंट तो उस टाइम समझ सकते हैं कितनी डिपेंडेंसी रही होगी। तो इन दैट केस अगर पीजेंट्स के पास में ज़्यादा कुछ एनफ मनी नहीं होती थी तो उस केस में वो अपनी अर्जदास्त के थ्रू रिक्वेस्ट किया करते थे। तो ज़मींदार जो होते थे वो लैंड टैक्स में रिलीफ प्रोवाइड किया करते थे इन पीजेंट्स को, ठीक है। तो दो टर्म्स, दो सेगमेंट्स के लिए अर्जदास्त टर्म यूज होती थी। एक तो ऑफिशियल्स अपने सबॉर्डिनेट से कम्युनिकेशन करते थे और एक ये लैंड टैक्स रिलीफ मिलती थी पीजेंट्स को फ्रॉम जमींदार्स। नेक्स्ट इज सनद। सनद है एक तरीके की एक्सेप्टेंस। इसमें क्या होता था कि मुगल जो किंग होते थे उनके अंडर में या उनके कोर्ट में सबॉर्डिनेट रूलर्स बैठा करते थे, और सबॉर्डिनेशन जिन रूलर्स ने एक्सेप्ट की होती थी तो उनको मुगल जो, मुगल किंग जो होते थे वो जागीर के फॉर्म में बहुत कुछ दिया करते थे, तो उसको बोलते थे सनद। एक राइटिंग में कुछ मिलता था ना, मुगल किंग अगर लिख करके दे देते कि भाई आपको आज से इस पर्टिकुलर रीजन का जागीरदार बनाया जाता है, यहाँ पे ये ये कानून आप अपने हिसाब से बना सकते हो, बाकी कानून केंद्र से आप लोगे, तो वो जो चीज़ें हुआ करती थी वो सनद के थ्रू ही हैंडओवर हुआ करती थी मुगल किंग से सबॉर्डिनेट रूलर्स को, ठीक है। नेक्स्ट, ये था, ये है हसबुल हुक्म। ये कोटा का जो सेगमेंट है, कोटा में भी ये नाम आया था हसबुल हुक्म। इसमें अगर रॉयल फैमिली से कोई डिक्री, कोई डायरेक्शन, कोई ऑर्डर अगर डिक्लेयर हो रहा था जिसमें राजा का अप्रूवल मिल जाता तो वो एक तरीके से एक्सेप्टेड माना जाता था पब्लिक में, तो उसको बोल देते थे हसबुल हुक्म। उसी को कॉपी कर लेना आप डेफिनेशन को। नेक्स्ट है पड़ाखा भैया। क्या है पड़ाखा? मैं हिंदी में लिख देता हूं, पड़ाखा बहिया। तो ये भी रिकॉर्ड है भैया कोई, ठीक है। इसमें क्या होता है कि जो उदयपुर स्टेट था पहले प्रिंसली स्टेट, उस प्रिंसली स्टेट उदयपुर के अंदर वहाँ पे टोटल एनुअल इनकम क्या थी और total annual expenditure, that means budget हो गया ओवरऑल, ठीक है। तो कहने का मतलब उदयपुर स्टेट का ये बजट हुआ करता था पड़ाखा भैया, ठीक है। इसको पक्का खाता भी बोलते थे, पक्का, ठीक है, सॉलिड, एकदम पक्का, सॉलिड तो नहीं बोलेंगे, मतलब एक तरीके से ओवरऑल पूरा फिगर आउट कर दे, रिजिड, स्ट्रॉन्ग अपन बोल सकते हैं इसको, ठीक है। तो पक्का खाता ये भी एक तरीके के अकाउंटेंसी के ही डॉक्यूमेंट है, तो जिसमें उदयपुर प्रिंसली स्टेट से रिलेटेड है पड़ाका, पड़ाखा भैया। इसमें सेल्स टैक्स, जिसको शहर पट्टा भी बोला जाता था, ठीक है, शहर पट्टा, सेल्स टैक्स कितना आया, कितना खर्चा हो रहा है, कलेक्शन कितना आ रहा है जागीर से, या फिर फॉरेस्ट रेवेन्यू कितना कलेक्ट हो रहा है, जंगल रेवेन्यू, मतलब देखो जो मेवाड़ वाला रीजन है वहाँ पे तो सदर्न अरावली वाला रीजन है, वहाँ पे तो वैसे ही डेंसली फॉरेस्टेड रीजन है वो, तो वहाँ पर फॉरेस्ट रेवेन्यू भी कलेक्शन होता था उसके बारे में, या इरिगेशन टैक्सेस के बारे में जिसको बोलते हैं आबपासी, क्या बोलते हैं आब, आब जहाँ पे वर्ड आ रहा आब, आब स्टैंड्स फॉर पानी, ठीक है, पासी, आब पासी, तो इरिगेशन टैक्स क्या था, या फिर माइनिंग जो एक्टिविटीज़ होती थी उनसे इनकम कितनी हो रही है, दैट मीन्स कि ओवरऑल बजट क्या था, एनुअल बजट, उसके बारे में डिटेल मिलती है अपने को पड़ाखा भैया ऑफ उदयपुर, ठीक है। फिर है वाक्या, इसमें कोई भी रूलर्स अपने इंडिविजुअल लेवल या फिर गवर्नमेंट लेवल पे कुछ भी वर्क रिलेटेड एक्टिविटीज़ परफॉर्म करते थे तो वो कहीं ना कहीं वाक्य में अपने को मिलती है आज अगर पढ़ाई करें या फिर अपन इनमें रिसर्च करें तो। I am repeating this thing कि रूलर्स जो थे मेवाड़ के, उन्होंने अपने इंडिविजुअल लेवल और गवर्नमेंट के लेवल पे क्या-क्या काम किए, उनसे रिलेटेड जो भी एक्टिविटीज़ उन्होंने परफॉर्म की वो इस वाक्य के नाम पर रिकॉर्ड रहती थी। जैसे कि सोशल कस्टम कैसे परफॉर्म करवा रहे हैं, उनका बिहेवियर कैसा है सोसाइटी या पब्लिक के लिए, एटीट्यूडनल डिटेल्स मिलती है इसमें कि जो रॉयल फैमिलीज, फैमिली के जो मेंबर्स हैं उन लोगों ने किस तरीके से लोगों को ट्रीट किया, उनका रिलीजियस बिलीफ क्या था, वो सेक्युलर थे या किसी पर्टिकुलर एक रिलीजन की तरफ टिल्टेड थे, किस तरीके का सिस्टम चलता था, वो फिलेंथ्रोपिस्ट थे या नहीं, पैसा ज़्यादा खर्च करते थे या नहीं, दान पुण्य किया करते थे कि नहीं, बेनेवलेंट थे या फिर एट्रोसियस थे, वो सारी डिटेल मिलती है वाक्य से। तो ऐसे करके अपने जो भी इम्पोर्टेंट जो वोकेब्स हैं, जो भी इम्पोर्टेंट टर्मिनोलॉजी है जो कि आर्काइव से रिलेटेड थी, चार इंपॉर्टेंट प्रिंसली स्टेट्स उठाए अपन ने, दो वीडियोस में कवर कर लिए। इस तरीके से ये अपना आर्ट एंड कल्चर का ये सेगमेंट भी कंप्लीट होता है। होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। आप ज़रूर लाइक ज़रूर करना, शेयर करना बिल्कुल मत भूलो अपने दोस्तों के साथ में। Gargi Classes को प्रमोशन की ज़रूरत है। Thank you.